हाँ जी बच्चों, अब हम अपने इंडिफरेंस कर्व पे क्वेश्चन नंबर टेन पर आ गए हैं और क्वेश्चन नंबर टेन है explain the properties of budget line. Budget line के फीचर को बताना है, इसकी प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करना है कि आपने जो बजट लाइन देखा है, बजट लाइन में हमने दो, दो कमोडिटी का कंजम्पशन करा, या फिर आप कह सकते हैं कि दो कमोडिटी, टू कमोडिटीज के कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करा, जिसमें हमने एप्पल रखा हुआ था और जिसमें हमने बनाना रखा हुआ है। एक एप्पल फोर रुपीस का और एक बनाना टू रुपीस का। और आपने देखा स्टार्टिंग में कॉम्बिनेशन ई में जहां पर हमने फाइव एप्पल कंज्यूम किए और एक एप्पल फोर रुपीस का एंड फाइव एप्पल आपका हो जाता है ट्वेंटी रुपीस का, इस हिसाब से जीरो बनाना। Then हम कॉम्बिनेशन एफ पर गए तो फोर एप्पल का कंजम्पशन करा, फोर रुपीस का ईच है तो सिक्सटीन रुपीस यहाँ एक्सपेंड हो गए। Then जो रिमेनिंग इनकम थी, हमारी इनकम ट्वेंटी रुपीस है तो रिमेनिंग इनकम है आपका फोर रुपीस, सिक्सटीन तो एक्सपेंड, एक्सपेंड हो गया। इस फोर रुपीस को बनाना पे एक्सपेंड करा तो टू रुपीस आपका एक बनाना है तो वहां पर हमने दो बनाना इसको बाय करा। उसके बाद कॉम्बिनेशन हम जी पर गए तो यहां पर आपने ये ऑब्जर्व करा कि यहां पर हम तीन एप्पल कंज्यूम कर रहे हैं जो कि आपका फोर रुपीस का ईच होने की वजह से ये बारह रुपए यहाँ पे खर्च हो गए, बच गए आठ रुपए जो बनाना पे अगर आप खर्च करते हो तो वहां पर आपको चार बनाना आपको मिल जाते हैं क्योंकि ईच बनाना टू रुपीस का है। इसके बाद टू एप्पल आप बाय करते हैं जो कि आठ रुपए आपका खर्च हो जाता है, चार रुपए का एक है, बारह रुपए आप बनाना पे खर्च कर देते हैं तो छह बनाना आपको मिल जाते हैं। उसके बाद फिर आपका एक एप्पल चार रुपए एक्सपेंड करते हैं, सिक्सटीन रुपीज आप बनाना पे खर्च करते हैं, दो रुपए का एक बनाना, आठ बनाना। Then आप जीरो एप्पल और उसके बाद फिर आप जो है टेन बनाना आप बाय करते हैं। इस तरीके से आपने E F G H I J ये कुछ कॉम्बिनेशन आपने बाय किया था अपने गिवन इनकम में और कमोडिटी के गिवन प्राइस पे। और जब आपने इन सभी कॉम्बिनेशंस को एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंट, एक उसको रिप्रेजेंट करा, आपने प्रेजेंटेशन दिया, तो उन सभी पॉइंट को कनेक्ट कर दिया आपने, वो सारे के सारे पॉइंट कनेक्ट करके जो एक स्ट्रेट लाइन बनी है वो हमारी क्या बनी, बजट लाइन बनी। तो वो जो बजट लाइन बनी है इसकी क्या प्रॉपर्टीज है, इसके क्या फीचर है, कैसा होता है, कैसा दिखता है। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी आपको आपके सामने क्या कह रहा है, budget line is downward sloping. बच्चे budget line is downward sloping. Downward sloping का मतलब ये होता है लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड। एक तो देखिए लेफ्ट टू राइट अपवर्ड हो गया ये ऊपर की तरफ, और डाउनवर्ड ये डाउनवर्ड हो गया। तो बजट लाइन आपने देखा कि बजट लाइन कैसा होता है, left to right downward sloping. अगर मैं इसका डायग्राम बनाऊं बजट लाइन का तो इस तरीके से ये वाई एक्सिस और ये ओ एक्सिस, ये एक्स, यहां पर हमने एप्पल लिया, सॉरी सॉरी, देखिएगा, यहाँ आपने एप्पल लिया और यहाँ पर आपने, क्लियर है बच्चे, यहाँ पर आपने बनाना लिया। अब आपने जब बजट लाइन ड्रॉ करा तो ये एक ऐसी स्ट्रेट लाइन आई बजट लाइन में इस तरीके से। तो ये लेफ्ट टू राइट क्या हो गया, डाउनवर्ड हो गया। लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड क्यों होता है? क्योंकि बच्चे एक कंज्यूमर की इनकम क्या होती है, लिमिटेड होती है, और वो अपने उस लिमिटेड इनकम में से अगर एक कमोडिटी पे खर्च कर रहा है तो रिमेनिंग दूसरे कमोडिटी के लिए कम बचता है, तो दूसरे कमोडिटी को हम कम बाय कर पाएंगे। एक का कंजम्पशन और बढ़ा दे तो उसकी इनकम यहां शिफ्ट होगी, तो अब रिमेनिंग इनकम क्या रहेगी, पहले से लेस है, तो अब दूसरी कमोडिटी पहले से कम आएगी। तो आप इसमें एक चीज ऑब्जर्व कर रहे हैं कि जब एक कमोडिटी का कंजम्पशन बढ़ाओगे और इनकम फिक्स है तो दूसरी कमोडिटी का कंजम्पशन कम होगा, तो दोनों के बीच में नेगेटिव रिलेशन है। तो आपका एप्पल और बनाना के बीच में नेगेटिव रिलेशन है। तो इस नेगेटिव रिलेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए नेगेटिव स्लोप का डायग्राम बनेगा। और नेगेटिव स्लोप का डायग्राम कैसा होता है, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड होता है। क्लियर है बच्चे, समझ गए? क्योंकि आप देखें इसके अंदर अगर आप एप्पल का कंजम्पशन बढ़ाएंगे तो फिर बनाना आपको कम करना पड़ेगा, एप्पल का बढ़ाएंगे तो बनाना कम करना पड़ेगा, एप्पल का बढ़ाएंगे तो बनाना आपको कम करना पड़ेगा। तो बनाना कंजम्पशन क्या तो चला जा रहा है, कम होता चला जा रहा है। तो दोनों में नेगेटिव रिलेशन है, और इस नेगेटिव रिलेशन होने की वजह से, नेगेटिव रिलेशनशिप होने की वजह से ये नेगेटिव स्लोप का डायग्राम बनेगा, और जो नेगेटिव स्लोप का डायग्राम होता है वो लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड होता है। क्लियर है बच्चे? तो आइए जरा पढ़ते हैं बजट लाइन में। तो बजट लाइन क्या होता है, नेगेटिव स्लोप का होता है या फिर लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड होता है, आप कह सकते हैं। क्यों होता है? क्योंकि कंज्यूमर की इनकम लिमिटेड होती है। अगर वो अपने इनकम का कुछ पार्ट दूसरे पे खर्च कर, पहले पे खर्च कर रहा है तो रिमेनिंग उसके पास पे कम बचेगा, तो दूसरे पे वो उसको कम बाय कर पाएगा। अगर पहले कंजम्पशन और करता है तो फिर इनकम फिक्स होने की वजह से दूसरे का कंजम्पशन क्या करेगा, वो लेस करेगा। इसलिए दोनों के बीच में, दोनों गुड्स के बीच में नेगेटिव रिलेशन को बताने के लिए नेगेटिव स्लोप का डायग्राम बनता है, जो कि लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड होता है। Budget line is downward sloping. Budget line has a negative slope. Negative slope का मतलब बच्चे लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड को ही हम नेगेटिव स्लोप ही कहते हैं। Budget line has a negative slope. It slopes downward as more of one goods can be bought by decreasing the sum unit of the other good. मतलब किसी एक कमोडिटी कह रहा है बजट लाइन जो है ये नेगेटिव स्लोप, इसके पास में नेगेटिव स्लोप होता है, और जैसे ही ये एक किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन वो बढ़ा रहा है ज्यादा उसको परचेज कर रहा है वो कैसे दूसरे को कम करके ही पहले का कंजम्पशन वो बढ़ा सकता है। तो क्या कहता है, budget line has a negative slope, it slopes downward as more of one goods can be bought by decreasing some unit of the other goods. Clear है बच्चे, समझ गए आप? अब हम बात करते हैं यहां पर point number 2, budget line is a straight line. देखिए बजट लाइन क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है, एक सीधी रेखा है, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड तो है लेकिन सारा एक स्ट्रेट लाइन है। बच्चे स्ट्रेट लाइन मतलब कि शेप कैसा होगा, बेसिकली शेप डिपेंड करता है आपका सेक्रीफाइसिंग रेट पर। कर्व का शेप देखिएगा, कर्व का ढलान कैसा होगा, अपवर्ड एक्स और वाई में जो रिलेशन होता है इस पे रिप्रेजेंट करता है। अगर इनके बीच में नेगेटिव रिलेशन हुआ तो इनका जो है डाउनवर्ड हो जाता है ढलान, मतलब स्लोप। अगर पॉजिटिव रिलेशन होता है तो इनका पॉजिटिव रिलेशन क्या होता है, जब एक बढ़ रहा है तो दूसरा ही बढ़ रहा है और एक कम हो रहा है तो दूसरा भी कम हो रहा है। तो पॉजिटिव रिलेशन जब एक्स और वाई में देखने को मिलता है तो फिर अपवर्ड डायग्राम बनता है, तो डाउनवर्ड डायग्राम तो बनेगा कंफर्म है। लेकिन जो कर्व का शेप है वो कैसे, वो किस तरीके से, वो किस तरीके से बनेगा, वो जो कर्व का शेप है वो शेप उसके सेक्रीफाइसिंग रेट पे डिपेंड करता है। तो बच्चे जो सेक्रीफाइसिंग रेट है उस पे डिपेंड करेगा। अब आप देखिए बजट में क्या होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक चीज को जरा ऑब्जर्व कीजिए। फॉर एग्जाम्पल मैं लेता हूं, एक एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं बच्चे, जरा इस चीज को आप समझिएगा। मान लीजिए एप्पल, एक एप्पल 4 रुपए का है, एक बनाना 2 रुपए का है, 20 रुपए मेरी इनकम है। मैं 10 बनाना कंज्यूम कर रहा हूं, 10 बनाना मैं बॉट, 10 बनाना मैं परचेज कर रहा हूं, बाय कर रहा हूं। कितने रुपए चले गए? 2 रुपए का एक बनाना है, 20 रुपए, and apple 0। Next time, next time देखिएगा, मैं एक एप्पल, अभी 0 एप्पल कंज्यूम कर रहा था मैं, तो सारे पैसे कहां लग रहे हैं? बनाना पे। तो 20 रुपए बनाना पे लगाए, दस, 10 बनाना आ गए। नेक्स्ट टाइम मैं एक एप्पल कंज्यूम करूंगा और एक्स्ट्रा, तो अब एप्पल पे 4 रुपए देने पड़ेंगे। बनाना पूरे 20 रुपए इनकम थी, 4 यहां शिफ्ट हो गया, 16 रुपए बचे बनाने के लिए। अगर मैं ऐसा करता हूं तो, अगर मैं ये, ये ऐसे, अगर मैंने एक एप्पल लिया हो तो 4 रुपए तो यहीं पे खर्च हो गए, बचे 16 रुपए मेरे 20 रुपए में से, उसको बनाना पे खर्च करूंगा तो बनाना कितना आ पाएगा? आठ। तो देखिए जैसे मैंने एक एप्पल गेन करा तो बनाना आप ऑब्जर्व कीजिए कि बनाना यहाँ पर दस से आठ बनाना पे आ गया, दो बनाना सेक्रीफाइस करा। नेक्स्ट टाइम फिर देखते हैं, नेक्स्ट टाइम फिर देखते हैं। एक एप्पल अगर मैं मान लीजिए दो एप्पल कंज्यूम करता, एक और एप्पल बढ़ा देता तो आठ रुपए लग जाते, बचे बारह रुपए बनाना पे तो छह आते। फिर एक एप्पल के लिए आठ से छह पे आ गया, दो बनाना सेक्रीफाइस करा। नेक्स्ट टाइम देखिए एक एप्पल और ले लेता, तीन एप्पल, तो बारह रुपए बच गए उसके लिए आठ रुपए। और आठ रुपए को जब हम यहाँ पर खर्च करते तो चार बनाना आता, छह चार, फिर से दो बनाना सेक्रीफाइस कर दिया एप्पल के लिए। तो आप ये देखिए यहाँ पर कि हर बार एक एप्पल के लिए दो ही बनाना सेक्रीफाइस कर रहे हैं। बच्चे यहाँ पर सेटिस्फेक्शन लेवल की बात नहीं हो रही है जो कि डिमिनिशिंग होगा, यहाँ पर बात हो रही है क्वांटिटी की, आप कितनी बाय कर रहे हैं। यहाँ बात हो रही है आपकी बजट की। तो प्राइस क्या होता है? कांस्टेंट होता है। तो प्राइस कांस्टेंट होने का मतलब ये हो गया जितना आपका यहाँ खर्च बढ़ेगा या जितना यहाँ पे खर्च बढ़ेगा उतना ही आपको वहाँ से कम शिफ्ट करना पड़ेगा। दोनों के प्राइस सेम है तो उतना ही इंपैक्ट उस पर पड़ेगा, उतनी क्वांटिटी कम होगी। तो हर बार देखिए एक एप्पल के लिए दो बनाना सेक्रीफाइस, एक एप्पल के लिए दो बनाना सेक्रीफाइस, एक एप्पल के लिए दो बनाना सेक्रीफाइस, एक एप्पल के लिए दो बनाना सेक्रीफाइस। तो जो सेक्रीफाइसिंग रेट है दो, नेक्स्ट टाइम भी दो, नेक्स्ट टाइम भी दो, नेक्स्ट टाइम भी दो, नेक्स्ट टाइम भी दो, क्या है? कांस्टेंट है। क्या है बच्चे? कांस्टेंट है सेक्रीफाइसिंग रेट। क्यों कांस्टेंट है? क्योंकि इनकी प्राइस कांस्टेंट है। जैसे शिफ्ट करेंगे उस हिसाब से कम होगा, फिर उतना ही शिफ्ट होगा, फिर उतना ही कम होगा। तो प्राइस भी कांस्टेंट है, तो सेक्रीफाइसिंग रेट भी क्या है? कांस्टेंट है। तो सेक्रीफाइसिंग रेट जो कांस्टेंट है ना बच्चे, उसकी वजह से ये क्या बन जाता है? ये स्ट्रेट लाइन बन जाता है, क्योंकि हर बार सेक्रीफाइस देखिए सेम होगा। एक गेन करा तो सेक्रीफाइस ये, एक गेन करा सेक्रीफाइस ये, एक गेन करा सेक्रीफाइस ये, हर बार सेम सेक्रीफाइस कर रहा है। तो कांस्टेंट रेट से कभी भी कुछ चीज सेक्रीफाइस हो या कांस्टेंट रेट से कुछ भी चेंज आए, उसमें हमेशा स्ट्रेट लाइन का डायग्राम बनता है। इसलिए आपका बजट लाइन क्या बनता है? एक स्ट्रेट लाइन बनता है, क्योंकि इसमें कांस्टेंट रेट से हम सेक्रीफाइस करते हैं। तो budget line is a straight line, तो इसमें आपसे मेंशन कर रहा है budget line is a straight line. The slope of budget line is represented by the price ratio. Obviously कि स्लोप ऑफ बजट लाइन अगर आप देखें, slope of budget line P X upon P Y, मतलब एप्पल आप बोल सकते हो बनाना, एप्पल का प्राइस क्या है चार रुपए, बनाना का क्या है दो, मतलब कि हर एक के लिए दो सेक्रीफाइस करेगा, कांस्टेंट है। The slope of budget line is represented by the price ratio. As price ratio is constant, price ratio तो कांस्टेंट, प्राइस तो फिक्स रहता है कांस्टेंट, बार बार प्राइस तो चेंज नहीं होगा ना एप्पल बनाना का, तो प्राइस रेशो कांस्टेंट।
Price ratio is constant throughout the budget line is a straight line, जिसकी वजह से बजट लाइन क्या होता है कि एक स्ट्रेट लाइन होता है। तो बच्चे ये बजट लाइन की प्रॉपर्टी थी, आपको अच्छे से क्लियर हो भी गया और बजट लाइन के ऊपर हमने बहुत अच्छी तरीके से डिटेल में चीजें डिस्कस की हैं। हाँ जी बच्चों, अब हम इंडिफरेंस कर्व चैप्टर नंबर 2 के लास्ट क्वेश्चन पे आ चुके हैं और क्वेश्चन है determine the consumers equilibrium by indifference curve, कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को एक्सप्लेन करना है, डिटरमाइन करना है और किसकी हेल्प से, इंडिफरेंस कर्व की हेल्प से। या फिर आपसे यह भी कह सकता है इस क्वेश्चन में कि determine the consumer equilibrium by ordinal approach, ये भी कह सकता है आपसे। तो सबसे पहले बच्चे आपके माइंड में ये क्वेश्चन आया होगा कि सर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम क्या है। तो आइए पहले कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को समझते हैं, फिर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को इंडिफरेंस कर्व की हेल्प से डिटरमाइन करेंगे। तो सबसे पहला काम है हम कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को समझते हैं। बच्चे हर एक कंज्यूमर के पास में उसकी जो भी इनकम होती है वो इनकम उसकी क्या होती है, लिमिटेड होती है। एक एग्जांपल से चीज को हम जरा फिर से क्लियर करते हैं। मान लीजिए आपके पास में 500 रुपीस का बजट है और आपने ये डिसाइड करा है कि 500 रुपए में आपको शर्ट आप परचेज करेंगे एक, और आप जब शर्ट लेने जाएँगे मार्केट में उससे पहले कुछ माइंड में हम सेट कर लेते हैं कि मेरे पास में कौन सा कलर नहीं है, मैं कौन से कलर का शर्ट लूँगा या लूँगी, मुझे प्लेन में लेना है, चेक में लेना है, कुछ चीजें आपने डिसाइड कर लिया मार्केट में और 500 रुपए लेकर के, और आपने ये भी डिसाइड करा कि इस 500 रुपए के लिए आपके लिए सुटेबल मार्केट कौन सी होगी। अलग-अलग मार्केट होते हैं, अलग-अलग शोरूम होते हैं, हर किसी का बजट अलग-अलग होता है। तो 500 रुपए इसका अकॉर्डिंग आपने एक मार्केट भी चूज कर लिया और उस मार्केट में आप अब जा रहे हैं और आपका प्लान यही है अभी तक कि आप 500 रुपए का एक शर्ट परचेज करेंगे। जैसे उस मार्केट में आप पहुँचते हैं, पहुँचते भी नहीं है, थोड़े दूर ही रहते हैं मार्केट से, आपको मार्केट के फ्रंट पे एक शॉप है, उस दुकान पर आपको बिल्कुल वही शर्ट नजर आ रही है जो आप सोच करके आए थे, ऊपर उससे भी बेहतरीन आपके लिए सामने है, बहुत अच्छा, दूर से देख करके आप एक्साइटेड हो गए, अरे यार ये तो देख कितनी बढ़िया शर्ट दिख रही है 500 रुपए में, डमी पे लगी हुई है। क्या आप जाते ही बोलेंगे जी 500 रुपए लो और ये शर्ट पैक कर दो और मैं इसको बाय कर रहा हूँ? आपके बजट में है, 500 रुपए में है? नहीं। हाँ, आपको पसंद जरूर आ गया है वो, आप जो सोच करके आए थे वही है, लेकिन अभी आप परचेस करने का डिसीजन नहीं लोगे। क्यों नहीं लोगे? आप सोचोगे कि अगर पहली दुकान पर ही, डमी पर ही अगर ऐसा शर्ट है तो इस दुकान के अंदर जो कितने सारे कपड़े हैं उसमें पता नहीं और भी कैसी कैसी चीज निकाल के दिखाएगा।
तो अभी आप श्योर नहीं है कि ये जो है बेस्ट है, अभी आपको लग रहा है कि इस बजट में इससे भी बेस्ट आएगा, तो आपने बहुत सारी शर्ट्स निकाल के देख ली, फाइनली आपका मन अटका हुआ है कि यार वही बेस्ट है, लेकिन फिर भी आपने कहा भी तो मार्केट की पहली ही शॉप है। आप ऐसा करेंगे कि एक दो शॉप और देखेंगे, मार्केट के अंदर जाएँगे, पहले घूमेंगे, नजर मारेंगे, उसका एक दो शॉप आपको जो लगे ढंग के, आप उसके अंदर फिर आप एंटर करेंगे, वहाँ सर्च करेंगे, सब कुछ करने के बाद आप सोचेंगे जो पहले सबसे पहले देखा हमने डमी पर आते टाइम पे वही बेस्ट है। फिर आप वापस जाओगे और उससे बोलोगे सर ये पांच सौ रुपए का था, ये पांच सौ लो और मुझे ये दे दो। अब मेरा सवाल आपके साथ में ये है कि जब आपको वही शर्ट लेनी थी तो इतना क्यों परेशान हुए, इतना क्यों परेशान करा, आप स्टार्टिंग में ले लेते। जब आपको वही लेनी थी आप शुरू में ले लेते ना, आप क्यों इतना, आप मार्केट में भी घूमे, टाइम भी वेस्ट करा और इतनी सारी चीजें देखी भी आपने, जब आपको वही लेना था। आप कहेंगे सर जब फर्स्ट टाइम हम आए थे ना तो हमें पसंद तो आ गया था, बट हमारे एफर्ट्स तो ये थे कि पांच सौ रुपए में क्या था, इससे अच्छी चीज मिल जाए, इससे अच्छा ऑप्शन मिल जाए, इससे, इससे ज्यादा सेटिस्फाइड मैं हो सकता हूं, मुझे ऐसा लग रहा था। जब मैं पूरी मार्केट घूम लिया तो मुझे रियलाइज हुआ कि मैं मैक्सिमम सेटिस्फाइड यहीं पर हो रहा हूं, ये सबसे ज्यादा सेटिस्फाइड कर रहा है। स्टार्टिंग में मुझे ये रियलाइज नहीं हुआ था कि ये मुझे मैक्सिमम सेटिस्फाइड कर रहा है, इसलिए नहीं लिया। बाद में मुझे रियलाइज हो गया था कि ये मुझे मैक्सिमम सेटिस्फाइड कर रहा है, इसलिए बाद में मैंने इसको ले लिया। तो यहां पर पूरी स्टोरी का एक मतलब यहां पर समझ में आया कि जब भी एक कंज्यूमर अपने गिवन इनकम से ये सोचता है कि उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले। अब मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल का मतलब बच्चे ये नहीं हो गया आप हाई क्वालिटी की चीज को कंज्यूम कर रहे हैं। मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल का मतलब हो गया जो भी इनकम है, किसी की इतनी इनकम है तो अपने इस इनकम के ऑप्शंस को देखेगा, उसमें से जो सबसे बेस्ट निकल करके आएगा। किसी की इनकम इतनी है तो वो अपने इस इनकम के हिसाब से सारे ऑप्शंस को देखेगा, उसमें से जो इस इनकम में जो बेस्ट है उस बेस्ट को वो सेलेक्ट करेगा। तो हर लेवल पे मैक्सिमम सेटिस्फाइड होता है। एक बिल्कुल बिलो द पॉवर्टी लाइन पे जो है वो भी अपने इनकम के अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शंस अवेलेबल है उसमें से मैक्सिमम सेटिस्फाइड कौन करेगा उसका सिलेक्शन करने की कोशिश करता है। और जो बहुत रिच क्लास है वो भी अपने इनकम में मैक्सिमम सेटिस्फाइड कहाँ होगा वो उसको लिए ऑप्शन को सर्च करता है। तो एक कंज्यूमर जब अपने गिवन इनकम से, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, गिवन इनकम जो भी है उसमें जो भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं उसमें से मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल कौन दे रहा है उसका जब वो सिलेक्शन करता है, इट मींस जब वो रियलाइज करता है तो वो परचेस करने का डिसीजन ले लेता है, हाँ मैं जी ये मुझे दे दो क्योंकि इस मेरे लिए बेस्ट है, इस प्राइस में इससे अच्छा कुछ और हो नहीं सकता, इसलिए मैं उसको परचेस करने का डिसीजन ले रहा हूं। और कंज्यूमर का इस परचेस करने के डिसीजन को ही हम क्या बोलते हैं, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम। और कंज्यूमर जब परचेस करने का डिसीजन ले चुका है, अब वो कहता है शॉपकीपर नहीं ये डमी पे रहने दो, दूसरा मैं दिखाता हूं। आप कहोगे नहीं नहीं देना है तो ये दो, नहीं तो कोई बात नहीं। तो जब आप रियलाइज कर जाते हो कि यहां पर आपको मैक्सिमम सेटिस्फाइड मिल रहा है, आपको जब रियलाइज हो जाता है यहां पर आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, तो आप परचेस करने का डिसीजन लेते हैं। जब परचेस करने का डिसीजन लेते हैं तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में होता है, और जब कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में होता है तो फिर वहां पर उसमें चेंजेस को वो नहीं रखेगा, कोई भी चेंजेस नहीं कर, करना चाहेगा। तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम क्या है? आपके गिवन इनकम में मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेना कंज्यूमर इक्विलिब्रियम होता है। इवन आपका एक रुपए का अगर आपको टॉफी भी लेना होता है ना बच्चे, तो आप रैंडमली कोई भी नहीं उठा लेते, आप तो एक सेकंड के लिए कंफ्यूज होते हैं कौन सा लूं। It means अपने उस बजट में आप देख रहे हैं मैक्सिमम सेटिस्फाइड कौन करेगा, फिर आप लगते हैं ये लेते हैं। तो कंज्यूमर की इंटेंशन क्या रहती है, उसके गिवन इनकम में उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले। अगर वो ऐसा करता है तो वो फिर वो इक्विलिब्रियम के सिचुएशन में आ जाता है और वहां पर फिर वो परचेज करने का डिसीजन ले लेता है, फिर उस सिचुएशन में कोई चेंजेस को वो नहीं करना चाहेगा। क्लियर है? ये होता है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम। तो आइए first of all consumer equilibrium पढ़ लेते हैं हम क्या है। Consumer equilibrium refers to a situation, एक वो situation in which a consumer derives maximum satisfaction with no intention to change it and subject to give price and his given income. एक कंज्यूमर अपने गिवन इनकम में और उस गुड्स के प्राइस पर जब वो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेता है उसे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहते हैं। The point of maximum satisfaction is achieved by studying indifference map and budget line together. तो satisfaction is achieved by studying indifference map. तो इसको हम इंडिफरेंस मैप से समझेंगे इसी चीज को अभी हम। ये देखिए, ये फैमिली ऑफ इंडिफरेंस कर्व देख रहे हैं आप डायग्राम में, एक इंडिफरेंस कर्व नहीं है, आईसी वन भी है, indifference curve two IC two, indifference curve three IC three, तीन इंडिफरेंस कर्व है, फैमिली ऑफ इंडिफरेंस कर्व है, मैप ऑफ इंडिफरेंस कर्व है। यहां समझते हैं कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को, तो मतलब क्लियर है, maximum satisfaction level given income और गिवन प्राइस पर लेना। इस चीज को इंडिफरेंस कर्व की हेल्प से समझना है। तो इंडिफरेंस कर्व की हेल्प से समझना है तो इंडिफरेंस मैप बनाया मैंने और एक बजट लाइन है। आइए जरा देखते हैं कि हम इससे हम किस तरीके से कंज्यूमर एक इक्विलिब्रियम में आएगा। जरा हम इस चीज को जरा हम समझ लेते हैं। क्लियर है बच्चे? तो जरा यहां पर आप देखें, आपके पास में एक तो आपके पास में बच्चे हैं तीन इंडिफरेंस कर्व लिया मैंने, एक इंडिफरेंस कर्व आईसी वन और दूसरा इंडिफरेंस कर्व आईसी टू नाम रखा है, तीसरा इंडिफरेंस कर्व आईसी थ्री नाम रखा है। क्लियर है? और यहां पर आपके पास में गुड्स एक्स है कमोडिटी, और यहां पर आपके पास में कमोडिटी वाई है। और आपको पता है एक इंडिफरेंस कर्व पे आप कहीं भी चले जाएं सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहता है।
लेकिन डिफरेंट डिफरेंट इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल डिफरेंट डिफरेंट रहता है। और यह भी पता है हमें कि हायर इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल हायर रहता है। Higher indifference curve represents higher level of satisfaction. तो आईसी वन से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल आईसी टू होगा और आईसी टू से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल आईसी थ्री पर मिलेगा। तो मैं यहाँ पर कंज्यूमर के इक्विलिब्रियम को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, मतलब कि एक कंज्यूमर को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले, इस चीज को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ with the help of indifference curve और ऑर्डिनल अप्रोच। तो अगर मैं इंडिफरेंस के, इंडिफरेंस कर्व के हेल्प से मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, कंज्यूमर को कैसे मिलेगा, तो उसके लिए मैंने एक नहीं फैमिली ऑफ इंडिफरेंस कर्व बनाया, मैप ऑफ इंडिफरेंस कर्व मैंने डिराइव करा है, जिससे आपको अलग-अलग सेटिस्फेक्शन लेवल मिले। और एक कंज्यूमर तो आपको पता ही है, वो चाहेगा उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले इक्विलिब्रियम आने के लिए। लेकिन मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन का मतलब तो ये भी है ना कि उसके बजट में भी आना चाहिए। अगर आप हैं या मैं हूँ, मान लीजिए हम पे फरारी कार नहीं है, हम फिर भी कहते हैं कि हमें फरारी पे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिलता है। जो चीज को मैं ले ही नहीं सकता, यूज ही नहीं कर सकता, तो मैं कैसे कह सकता हूँ यहाँ पे मैं मैक्सिमम सेटिस्फाइड होऊँगा? तो कंज्यूमर कितना मैक्सिमम सेटिस्फाइड होगा तो उसके लिए उसका बजट का भी पता होना चाहिए, वो उसको ले भी पाएगा या नहीं ले पाएगा। ले पा नहीं रहा है, कह रहा है मैं मैक्सिमम सेटिस्फाइड यहाँ पर होऊँगा, ये कोई बात नहीं हुई। सेटिस्फेक्शन लेवल तो जब मिलता है जब आप उसको यूज करते हो, और आप जब यूज जब करोगे जब वो चीज आपके बजट में आए। तो इसमें एक तो सेटिस्फेक्शन लेवल का पता होना चाहिए आपका, और एक आपके बजट का पता होना चाहिए। इसीलिए सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट करने के लिए मैंने इंडिफरेंस मैप बना दिया है, और आपके बजट को रिप्रेजेंट करने के लिए मैंने बजट लाइन ड्रॉ करा है। अब आप देखिए बजट लाइन का नाम रखा है मैंने ए बी, एक बजट लाइन है आपका। और बजट लाइन से आप क्या समझते हैं, एक बजट लाइन पर अगर आप हैं, बजट लाइन के किसी पॉइंट पर हैं, तो वहाँ पर जो कॉम्बिनेशन टू कमोडिटी का आप बाय कर रहे हैं उसका जो टोटल कॉस्ट है और जो आपकी टोटल इनकम है दोनों बराबर होती है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, एक बजट लाइन पर अगर आप किसी भी पॉइंट पर टू कमोडिटी के कंजम्पशन को अगर आप बाय कर रहे हैं उसके गिवन प्राइस पर, तो जो उनका कॉस्ट होता है और जो आपकी इनकम होती है दोनों इक्वल होती है। समझ रहे हैं, क्लियर है? तो एक बजट लाइन है ए बी, और आईसी वन पे जो सेटिस्फेक्शन लेवल है इससे ज्यादा मिलेगा आपको आईसी टू पर, उससे ज्यादा मिलेगा आपको आईसी थ्री पर। सबसे पहले एच आईसी थ्री पर एक पॉइंट है एच, या कोई भी पॉइंट ले लो आईसी थ्री पे, सेटिस्फेक्शन लेवल तो सेम ही रहेगा एक इंडिफरेंस कर्व पे। तो आईसी थ्री पर तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में हो ही नहीं सकता, उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल ही नहीं सकता है। वैसे देखा जाए तो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल आईसी थ्री रिप्रेजेंट कर रहा है, पर इस कंज्यूमर के लिए तो नहीं है, क्योंकि ये इस कंज्यूमर के बजट से बाहर है, तो कंज्यूमर इसको बाय ही नहीं कर सकता, तो कहाँ से इसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल जाएगा। तो आईसी थ्री पर किसी भी कॉम्बिनेशन को एक कंज्यूमर बाय नहीं करेगा, नहीं कर सकता है। तो कंज्यूमर आईसी थ्री पर इक्विलिब्रियम में आ जाए, ये सवाल ही पैदा नहीं होता है। क्लियर है बच्चे? अब बात करते हैं हम किन किन पॉइंट की? देखिए कंज्यूमर एफ पॉइंट पे बाय कर सकता है क्योंकि उसके बजट लाइन पर है, उसके इनकम के अंदर आ रहा है, उसके इनकम पूरी इनकम खर्च करेगा तो एफ को बाय कर पाएगा, बट बाय कर लेगा, उससे एक सेटिस्फेक्शन मिलेगा। पी उसके बजट के अंडर में आ रहा है, बजट लाइन से नीचे है, तो खर्च करेगा, उससे इसको एक सेटिस्फेक्शन मिलेगा। जी आ, आपका बजट लाइन पर है, जी पॉइंट बजट लाइन पर है या नहीं है बजट जी पॉइंट बताइए जरा। तो जी पॉइंट बजट लाइन पर है तो इस पर कंज्यूमर की पूरी इनकम चली जाएगी, लेकिन बाय कर सकता है और सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। बट आप एक चीज बताइए, एफ पर जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, पी पर जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा और जो जी पर, मैं एफ पर रहूँ या फिर मैं पी पर रहूँ या फिर मैं जी पर रहूँ, मेरा सेटिस्फेक्शन लेवल डिफरेंट रहेगा या सेम रहेगा? तो आप कहेंगे सर सेम रहेगा। क्यों सेम रहेगा? क्योंकि एफ, पी और जी एक ही इंडिफरेंस कर्व पर है आईसी वन पर। एफ, पी, जी एक ही इंडिफरेंस कर्व पर है आईसी वन पर, और एक इंडिफरेंस कर्व पर सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहता है। तो चाहे मैं एफ लूं, चाहे मैं पी लूं, चाहे मैं यहां पर जी कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करूं, मेरा सेटिस्फेक्शन लेवल तो सेम रहेगा। लेकिन बच्चे आप ये जरा सोचिए, एक चीज सोचिए जरा, ई को देखें, ई पॉइंट को, क्या आप ई पॉइंट को आप बाय कर सकते हैं? हाँ, आपके बजट पर आ रहा है, पूरा, पूरे इनकम जाएगी, लेकिन उस कॉम्बिनेशन को आप बाय कर सकते हो। सेटिस्फेक्शन लेवल क्या एफ पी जी जितना ही मिलेगा? नहीं, इनसे ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, क्योंकि ये ई पॉइंट किस पर है? आईसी टू पर है, और आईसी टू आईसी वन से हायर इंडिफरेंस कर्व है, और higher indifference curve higher satisfaction level को रिप्रेजेंट करता है। तो ई पॉइंट आपका एफ, पी और जी से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट करता है। तो कंज्यूमर को उतने इनकम खर्च करके एफ आई सी वन भी मिल रहा है सेटिस्फेक्शन लेवल, और सेम इनकम खर्च कर करके उसको आईसी टू वाला भी सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। तो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल एक कंज्यूमर को लेना होता है अपने गिवन इनकम में। तो कौन सा कॉम्बिनेशन सेलेक्ट करेगा? ई कॉम्बिनेशन सेलेक्ट करेगा। गिवन इनकम में आईसी वन भी है और गिवन इनकम में आईसी टू भी है, गिवन इनकम में आईसी वन भी है, गिवन इनकम में आईसी टू भी है। तो maximum satisfaction level IC one के कंपेरेटिवली आईसी टू पर ज्यादा रहेगा, क्योंकि हायर इंडिफरेंस कर्व पर है। तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में कहां पर आ गया? कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पे ई पॉइंट पर आएगा। ई मींस इक्विलिब्रियम। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? तो कंज्यूमर ई पॉइंट पर इक्विलिब्रियम में आ जाएगा, जहां वाई का इतने यूनिट कंजम्पशन कर रहा है और एक्स का इतने यूनिट का कंजम्पशन कर रहा है। तो आप खुद सोचिए, उसी इनकम से पूरी इनकम खर्च करके वो एफ ले रहा था और पूरी इनकम खर्च करके वो ई भी ले सकता है। मतलब पूरी इनकम खर्च करके वो आईसी वन पर रह रहा था और उसी इन-, उतने इनकम वो खर्च करके वो आईसी टू पर भी रह सकता है। तो एक कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में तो तब आता है जब उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल जाए। तो उसके गिवन इनकम में उसको क्या मिल रहा है? उसको यहाँ पर मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है।
क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं? तो अब आप देखिए इसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल कहां मिला, जो बजट लाइन से ऊपर है वो तो पॉसिबल ही नहीं है, बजट से बाहर है। जो इंटरसेक्ट कर रहा है नहीं, जो टेंजेंट है ना आईसी टू बजट लाइन पे स्पर्श कर रहा है, टेंजेंट है, छू के निकल रहा है। टेंजेंट में क्या होता है, मैक्सिमम या हायर इंडिफरेंस का छू के निकल रहा है, उसके बाद तो ब्रेन से बाहर ही चला जाएगा, उससे नीचे तो आप रहने ही दो। तो मैक्सिमम इंडिफरेंस, आपका हायर इंडिफरेंस कर्व कौन सा होगा, ऊंचा इंडिफरेंस कर्व कौन सा होगा, जो कि टच करके निकल जाए, उससे ऊपर वाला तो फिर आपका आउट ऑफ रेंज ही चला गया। तो एक चीज समझ में आ गई, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में वहां पर होगा जब इंडिफरेंस कर्व बजट लाइन पे टेंजेंट हो, छू के निकले, तो वो ए पॉइंट को रिप्रेजेंट करता है और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की वो सिचुएशन है। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं इस चीज को? तो आइए जरा इसी चीज को जो भी मैंने अभी इतना सारा बताया इसी को हम जरा थ्योरी में देख लेते हैं एक बार। हाँ जी बच्चों, आइए जरा इसी कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को हम अब थ्योरी में पढ़ रहे हैं। क्या कह रहा है, in figure IC1, IC2 and IC3, it means in figure indifference curve 1, indifference curve 2 and indifference curve 3 are the three indifference curves and AB is the budget line. With the constraint of the budget line, the highest indifference curve which a consumer can reach is IC2. The budget line is tangent to the indifference curve IC2 at the point E. This is the point of consumer equilibrium where the consumer purchase OM quantity of a commodity X and ON quantity of a commodity Y. Clear है? तो आपके पास में M हो गया और ये आपके पास में N हो गया। तो बच्चे क्या कह रहा है कि IC1, IC2 और IC3 तीन इंडिफरेंस कर्व है, जिसमें से कंज्यूमर अपने गिवन इनकम में हाईएस्ट इंडिफरेंस कर्व पे जाने की कोशिश करेगा, जो कि IC2 पर गया है। IC3 तो उसके रेंज से ही बाहर चला गया, और IC2 पर जहां पर इंडिफरेंस कर्व बजट लाइन के क्या है, टेंजेंट है, वहां पर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में हो जाएगा। और यहां पर ये Y की ON क्वांटिटी बाय कर रहा है और X की OM क्वांटिटी बाय कर रहा है। जरा दोबारा देख लेते हैं एक बार थ्योरी में। In figure IC1, IC2 and IC3 are three indifference curve and AB is the budget line. With the constraint of budget line, the highest indifference curve which a consumer can reach is IC2. जो हाईएस्ट इंडिफरेंस कर्व है इस पे कंज्यूमर पहुंच सकता है वो है यहाँ पर IC2, पहुंच सकता है जिसपे वो IC2 है। IC3 तो उसके बजट से बाहर है, उस पर नहीं पहुंच सकता वो। The budget line is tangent to indifference curve IC2 at the point of E. तो बजट लाइन और इंडिफरेंस कर्व टेंजेंट है एक दूसरे को, कहां पर, पॉइंट E पर है। This is the point of consumer equilibrium where the consumer purchase OM quantity of X commodity and ON quantity of the Y commodity. तो इसी चीज को हमने यहाँ पर थियरी में इसको हमने अच्छे से एक्सप्लेन करा है। क्लियर है बच्चे?
हाँ जी बच्चों देखिए, अगर कंज्यूमर इस सिचुएशन में है M R S X Y greater than P X upon P Y, it means marginal rate of substitution of X commodity to Y is greater than P X upon P Y, तो क्या होगा? फर्स्ट ऑफ ऑल आप कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के बारे में अभी तक क्या समझ में आया आपको थ्योरी में? यही कि एक कंज्यूमर को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलना चाहिए उसके गिवन इनकम में और कमोडिटी के गिवन प्राइस पर, तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ जाता है। और आपने डायग्राम में देखा कि मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल लेने के लिए हायर इंडिफरेंस कर्व पे जाना होगा, और एक तो हायर इतना चले गए कि उसके बजट से बाहर हो गया, उसको तो छोड़ दीजिए। बाकी हायर कौन होगा जो कि उसके बजट में आ रहा हो, जो उसको टेंजेंट हो, जो उस पर टच करके जा रहा हो, वही सबसे हाईएस्ट इंडिफरेंस कर्व होगा जिसको कंज्यूमर अफोर्ड कर सकता है, क्योंकि वो उसके इनकम को टच करके जा रहा है। उसके बाद वाला तो उससे बाहर ही हो जाएगा और उससे अंदर वाले से तो ऊपर तो वही है। तो जो उसको टच करके जा रहा है, टच करने का मतलब टेंजेंट, टेंजेंट का मतलब क्या होता है, जहां पे टच कर रहा है जिस पॉइंट पर, वहां पर जो बजट लाइन का स्लोप है वही इंडिफरेंस कर्व का स्लोप भी वही होगा जहां टच कर रहा है। जो बजट लाइन का स्लोप है वही इंडिफरेंस कर्व का भी वही स्लोप है दोनों का। तो बच्चे मतलब यह है कि इक्विलिब्रियम में आने के लिए, इक्विलिब्रियम में आने के लिए कंपलसरी कंडीशन क्या हो गया, जो एम आर एस स्लोप मतलब कि सेक्रीफाइसिंग रेट क्या है, सेक्रीफाइसिंग रेट क्या है, इसे स्लोप कहते हैं। तो इंडिफरेंस कर्व का जो स्लोप है और जो बजट लाइन का, जो बजट लाइन का हम स्लोप की बात कर रहे हैं P X upon P Y, इस पॉइंट पर दोनों एक दूसरे को टच कर रहे हैं, दोनों इक्वल है। इट मींस दोनों स्लोप के इक्वल होने का मतलब एक दूसरे को टच कर रहे हैं, टच करने का मतलब हो गया हायर इंडिफरेंस कर्व पर है, और हाईएस्ट इंडिफरेंस कर्व का मतलब हो गया मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल ले रहा है, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में है। तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आने के लिए कंडीशन का होना बड़ा जरूरी है। लेकिन अभी आप यहां पर इस सिचुएशन में नहीं है, आप हैं marginal rate of substitution of X commodity for Y is greater than P X upon P Y. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इक्विलिब्रियम में आने के लिए क्या जरूरी है, इसको देखें, price X upon price Y. Price तो बच्चे कांस्टेंट होता है, नहीं तो उसको आप बढ़ा सकते हो रेशियो को और ना ही रेशियो को आप कम कर सकते हैं। हाँ, सेटिस्फेक्शन लेवल कम ज्यादा होता है लेकिन प्राइस नहीं होता है, तो ये तो ऐसे ही रहेगा। बट आपको इक्विलिब्रियम में आने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों को इक्वल करना पड़ेगा। इसको तो आप चेंज कर नहीं सकते, प्राइस तो कांस्टेंट होता है। तो यहां पर इक्वल आने के लिए प्रॉब्लम क्या है, ये ज्यादा है, इक्वल आने के लिए इसको कम करना पड़ेगा। इट मीन सेक्रीफाइसिंग रेट, जो यहां पर सेक्रीफाइसिंग रेट है ये ज्यादा है आपके बजट लाइन के सेक्रीफाइसिंग रेट के कंपैरिजन में, सेक्रीफाइसिंग रेट ज्यादा है। तो मुझे सेक्रीफाइसिंग रेट को क्या करना पड़ेगा, इसके कम करना पड़ेगा। और आपने इंडिफरेंस कर्व को पढ़ा है बच्चे, हम कब स्टार्टिंग में तो हम पांच सेक्रीफाइस करते थे, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, एक। हम कम सेक्रीफाइस कब करते थे, जब हम मोर यूनिट का कंजम्पशन करते थे, ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन करते थे तो आगे चल करके, क्योंकि मुझे अपना सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रखना पड़ता था, तो मेरे आगे चल करके because of law of diminishing marginal utility satisfaction level come gain करता था, तो मैं कम सेक्रीफाइस करता था। तो सेक्रीफाइसिंग रेट क्या करना पड़ेगा, यहाँ देख रहे हैं हम सेक्रीफाइसिंग रेट क्या ज्यादा है बजट लाइन से, मुझे क्या करना चाहिए इक्वल आने के लिए, कम करना चाहिए सेक्रीफाइसिंग रेट। और सेक्रीफाइसिंग रेट कम कब सेक्रीफाइस करते हैं हम, जब मोर यूनिट का कंजम्पशन करते हैं आगे चल करके, हम उसी एक कमोडिटी के लिए पहले से कम सेक्रीफाइस करते हैं। तो यहां पर क्या है, it means that to obtain one more unit of X, ये क्या कह रहा है, क्लियर है बच्चे? If MRS X Y is greater than P X upon P Y, it means that to obtain one more unit of X, X को और यूनिट करने के लिए, then the consumer is willing to sacrifice more unit of Y. X को गेन करने के लिए Y को ज्यादा सेक्रीफाइस कर रहा है। सेक्रीफाइसिंग रेट को हम MRS XY कहते हैं। As compared to the what is the required in the market, जो मार्केट में रिक्वायर्ड है। It indi-, it, it induce the consumer to be buy more of X, X को उसको और कंजम्पशन करना पड़ेगा जिससे कि Y को वो लेस सेक्रीफाइस कर पाए, और सेक्रीफाइसिंग रेट लेस होगा तो इसके इक्वल होगा। क्लियर है? मैं रिपीट कर देता हूं। आपका क्या है, सेक्रीफाइसिंग रेट ज्यादा है तो आपको इक्विलिब्रियम आने के लिए दोनों को इक्वल करना होगा, तो सेक्रीफाइसिंग रेट को कम करना होगा। अब हम कब सेक्रीफाइसिंग कम करते हैं, स्टार्टिंग में तो ज्यादा सेक्रीफाइस करते हैं, बाद में कम करते हैं ना, बाद में आने के लिए आपको मोर कंजम्पशन करना पड़ेगा, तो सेक्रीफाइसिंग कम हो जाएगा, जो ज्यादा है वो कम हो जाएगा, इसके इक्वल आ जाएगा, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। तो वो यही वही कह रहा है, it means that to obtain one more unit of X the consumer is willing to sacrifice more unit of Y. X को पाने के लिए वाई को सेक्रीफाइस कर रहा है as compare to the what is the required in market. The consumer to buy more of X, as a result MRS falls and continue to fall till it becomes equals to the ratio of the price. And clear है ना? And the, and the equilibrium is established. जब तक कि वो इक्विलिब्रियम पे एस्टैब्लिश नहीं हो जाता, दो बार रिपीट हो गया है, जब तक वो अपने इक्विलिब्रियम पर एस्टैब्लिश नहीं हो जाता है। तो कभी भी ये ग्रेटर होगा तो आपको मोर कंजम्पशन करना है जिससे कि सेक्रीफाइसिंग रेट कम हो जाए और ये इसके इक्वल हो जाए। कई बार वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन में आ जाता है तो इसका आपको खासकर ध्यान रखना है। क्लियर है बच्चे? आइए जरा नेक्स्ट सिचुएशन पे हम ध्यान देते हैं। हाँ जी बच्चों, अगर अब हम इस सिचुएशन में आ जाएं जहां पर M R S X Y less than P X upon P Y, it means marginal rate of substitution X commodity for Y is less than P X upon P Y.
क्या मतलब है? ये slope of the indifference curve है और ये slope of the budget line है। स्लोप किसे कहते हैं? स्लोप का मतलब होता है कि एक को गेन करने के लिए दूसरा कितना सेक्रीफाइस कर रहे हैं। सेक्रीफाइसिंग रेट को हम स्लोप कहते हैं। तो ये इंडिफरेंस कर्व में एक्स वाई की सेक्रीफाइसिंग रेट है और ये बजट लाइन पे सेक्रीफाइसिंग रेट है। और आपको पता है कि कंज्यूमर के इक्विलिब्रियम में आने के लिए ये जरूरी होता है कि उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले, और बच्चे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल आपका हायर इंडिफरेंस कर्व देता है। तो एक कंज्यूमर के लिए हायर इंडिफरेंस कर्व कौन सा होगा? एक तो उसके बजट से जो बाहर आ जाएगा उसको गिनना ही बेकार है, क्योंकि उसको तो बाय कर ही नहीं सकता है। तो जो उस बजट लाइन को जो टच करके निकले, क्योंकि बाकी से नीचे वाला तो उससे तो आपका जो लेस इंडिफरेंस कर्व पे आएगा, हायर इंडिफरेंस कर्व तो टच करके निकलता है। और जब टच करता है ना तो वहां पे जो स्लोप होता है बजट लाइन का और जो इंडिफरेंस कर्व का, दोनों इक्वल हो जाते हैं। तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन है, यहाँ इक्विलिब्रियम में आ जाता है क्योंकि ये हायर इंडिफरेंस कर्व पर है। बट यहाँ अगर आप देखें तो ये M R S X Y equals to P X upon P Y, ये इक्वल नहीं है। क्या मतलब है? सेक्रीफाइसिंग रेट कम है, कम सेक्रीफाइस कर रहे हो किसके? Price X upon price Y, budget line के सेक्रीफाइसिंग रेट से, जबकि दोनों का सेक्रीफाइसिंग रेट क्या होना चाहिए? बराबर होना चाहिए। इसको तो आप चेंज कर नहीं सकते क्योंकि प्राइस कांस्टेंट होता है। तो इक्वल करने के लिए इसको बढ़ाने की नीड है, बढ़ाने की नीड है। अब आप बताओ ज्यादा सेक्रीफाइस करना चाहिए क्योंकि कम सेक्रीफाइस कर रहा है, इसका मतलब है कम सेक्रीफाइस कर रहा है, सेक्रीफाइस ज्यादा करना चाहिए, तो सेक्रीफाइसिंग रेट को बढ़ाने की नीड है। आप बताओ हम ज्यादा सेक्रीफाइस कब करते हैं? आपने देखा था शुरू शुरू में हमने फाइव बनाना सेक्रीफाइस करा था एक एप्पल के लिए, फिर उसके बाद हमने एक एप्पल के लिए फोर। तो जब आप लेस कंजम्पशन करते हो ना स्टार्टिंग में, तो आप ज्यादा सेक्रीफाइस करने के लिए रेडी रहते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग वाले यूनिट आपको ज्यादा सेटिस्फाइड करता है और सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए इंडिफरेंस कर्व में आप ज्यादा सेक्रीफाइस करने के लिए रेडी भी रहते हैं। तो यहां पर ज्यादा सेक्रीफाइस करने की नीड है, सेक्रीफाइसिंग रेट कम है। सेक्रीफाइसिंग रेट अगर बढ़ जाए ना तो इक्वल आएगा। तो बढ़ाएंगे कैसे? सेक्रीफाइसिंग रेट ज्यादा जब होता है जब आप लेस कंजम्पशन करोगे। तो यहां पर आपको एक्स का कंजम्पशन लेस करना चाहिए, जिससे फिर वाई आप ज्यादा सेक्रीफाइस करोगे। It means that to obtained one more unit of X, the consumer is willing to sacrifice less unit of Y as compared to what is the required in the market. It the consumer to buy less of X and more of Y. As a result, MRS rises till it becomes equals to the ratio of price and the equilibrium is established. तो क्या कह रहा है कि हमें X का As a result the MRS rise till the becomes equals to the ratio of the price. Clear है? तो it in the consumer to buy the less of X, तो उसको एक्स को क्या कंज्यूम करना चाहिए, लेस कंज्यूम करना चाहिए, जिससे सेक्रीफाइसिंग रेट स्टार्टिंग में ज्यादा रहता है, और सेक्रीफाइसिंग रेट ज्यादा होगा तो इसके इक्वल आ जाएगा, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में हो जाएगा। क्लियर है बच्चे, समझ गए? तो यहाँ पर लेस यूनिट ऑफ एक्स, ठीक है ना, ये लेस यूनिट ऑफ एक्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन में आता है, इन चीजों को खासकर ध्यान रखेंगे, बड़े इंपॉर्टेंट बातें हैं। तो हाँ जी बच्चों, determine the consumer equilibrium by indifference curve analyse. अब इसमें हम अब आगे इसकी कंडीशंस फाइनली कंक्लूड करते हैं, तो आपको कहां पर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आएगा। ये चीज तो क्लियर है कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मतलब हो गया उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल उसके गिवन इनकम में और कमोडिटी गिवन प्राइस पर मिले। और ये सब कुछ पढ़ते हुए फाइनली कहां पर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में होगा, कंडीशंस क्या है, तो conditions of consumer equilibrium, first MRS X Y equals to ratio of the price. तो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन को लेने के लिए कंज्यूमर को higher higher and higher indifference curve पे जाना होगा। तो उस इंडिफरेंस कर्व की तो बात ही नहीं करेंगे जो उसके बजट से बाहर है, क्योंकि उसको बाय ही नहीं कर सकता, तो कैसे उसमें सेटिस्फाइड करेगा वो, कैसे उसको सेटिस्फेक्शन लेवल लेगा। जब उसको कंज्यूम ही नहीं करा तो सेटिस्फेक्शन लेवल कहां से, तो उसको तो छोड़ दीजिए। तो फिर हायर इंडिफरेंस कर्व कौन सा होगा उसके लिए, तो बहुत सारे उसको इंटरसेक्ट कर दूंगी, एक होगा जो उसको टेंजेंट करके निकले, टच करके निकले, उसके बाद वाला तो उसके बाहर ही हो जाएगा। तो हाईएस्ट इंडिफरेंस कर्व कौन सा होगा जो उसको टच करके निकलेगा, जैसे यहां पे देखिए बहुत सारे हो सकते हैं, बट सबसे हाईएस्ट कौन सा होगा जो टच करके निकले, इसके बाहर वाला तो बाहर ही हो गया। तो जब टच करके निकलेगा कंज्यूमर वहां पे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल पर है, हायर इंडिफरेंस कर्व पर है, उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, इक्विलिब्रियम में आएगा, अपने वो भी गिवन इनकम है, बजट में है उसके। तो टच करना जरूरी है। तो टच करने का मतलब क्या हो गया, दोनों का स्लोप इक्वल है, जब टच कर रहे हैं हम दोनों, तो दोनों का स्लोप इक्वल का मतलब हो गया M R S X Y slope of the indifference curve, ratio of the price P X upon P Y, slope of the budget line is equal. और दूसरी कंडीशन क्या है, M R S continuously falls, marginal rate of substitution continuously fall होना चाहिए। इट मींस पहले ये, ये इंडिफरेंस कर्व का, ये इंडिफरेंस कर्व का स्लोप होता है, ये कंटिन्यूअसली फॉल होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपको पता है पहले फर्स्ट एप्पल के लिए फाइव बनाना सेक्रीफाइस करोगे, सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए अगर एक गेन कर रहे हो दूसरा सेक्रीफाइस करोगे, लेकिन एप्पल ज्यादा सेटिस्फाइड करता है कंपेरेटिवली टू बनाना, तो इसलिए एक एप्पल जितना सेटिस्फाइड कर रहा है उतना ही आप सेटिस्फेक्शन लेवल को सेक्रीफाइस करना चाहते हैं, तो बनाना आपको ज्यादा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। नेक्स्ट टाइम एक एप्पल और कंज्यूम करा तो अब आप उतना बनाना सेक्रीफाइस नहीं करोगे, उससे कम बनाना सेक्रीफाइस करोगे। क्यों? Because of law of diminishing marginal utility. जैसे आप किसी भी कमोडिटी कंजम्पशन कंटिन्यूअसली करते चले जाते हो, नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है। नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट यूनिट के कंपेरेटिवली क्या हो जाता है आपका, कम हो जाता है।
क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं? तो यहां पर आप देखिए इस चीज को जरा, और इस चीज को आप जरा समझने की कोशिश भी करें कि आप नेक्स्ट एप्पल के लिए पहले से कम बनाना सेक्रीफाइस करेंगे, क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखना है, और सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए आपको ये हिसाब भी रखना होगा, जितना आएगा उतना ही आप सेक्रीफाइस करोगे तभी सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा। तो पहले एक एप्पल ज्यादा सेटिस्फाइड कर रहा था, ज्यादा सेक्रीफाइस कर दिया, नेक्स्ट टाइम वही एक apple because of law of diminishing marginal utility come gain करेगा आपको पहले के कंपेरेटिवली, तो पहले से कम सेक्रीफाइस करोगे। तो सेक्रीफाइसिंग रेट को हम क्या कहते हैं, MRS, marginal rate of substitution of indifference curve. ये कंटिन्यूअसली फॉल होना चाहिए। पहले पांच सेक्रीफाइस करा, अब उसी एक एप्पल के लिए चार, उसी एक एप्पल के लिए तीन, उसी एक एप्पल के लिए दो, उसी एप्पल के लिए अब एक। तो सेक्रीफाइसिंग रेट लास्ट में कंपेरेटिवली कम होना चाहिए, क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम बनाए रखने के लिए जितना आएगा उतना ही फिर सेक्रीफाइस करना है, और कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करोगे तो पहले से कम आएगा, इसलिए पहले से कम सेक्रीफाइस करने के लिए सेक्रीफाइसिंग रेट क्या होगा, डिमिनिशिंग होगा। इससे ही ये कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन होता है, ये हमने अच्छे से डिटेल में पढ़ा हुआ है और आपके पास में एक्सेस भी है। तो यहां पर बच्चे ये चैप्टर हो जाता है कंप्लीट। अब आपको ई बुक पे जाकर के आपको अपने इंडिफरेंस कर्व को डाउनलोड कर लेना है। कभी भी मैं टेस्ट अनाउंस कर सकता हूं आपका, आपको फिर वो टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है, लेकिन दो दिनों तक तो आपको ये अच्छे से स्टडी करनी है। जो डाउट होगा आप फिर मुझसे आप कांटेक्ट कर करके अपने डाउट्स को क्लियर करवाएंगे। क्लियर है? बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर था और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसका अच्छा वेटेज भी है, वो हमने आज कवर कर लिया। क्लियर है बच्चे? तो ई बुक डाउनलोड कर लें और उससे पढ़ना शुरू कर दें स्टार्टिंग से। एक्सेस है आपके पास में, क्लासेस की वीडियो की एक्सेस है, आप जितनी मर्जी उतनी बात चीजों को रिपीट करके आप देख सकते हैं। यह आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है और एग्जाम टाइम तक आप हंड्रेड परसेंट आप रिवीजन में रहेंगे इससे। ठीक है बच्चे, गुड लक। इस चैप्टर को आप अच्छे से ई बुक डाउनलोड करके आप लर्न करें।